tiger jairam mahto जिंदाबाद।
तो जोहार झारखंड, आज आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगा tiger jairam mahto का एंट्री, किस तरह से उनका स्वागत किया जाता है और किस प्रकार से वो सभा स्थल तक पहुंचते हैं, सारी चीज़ें आपको इस वीडियो के माध्यम से देखने को मिलेंगे। तो आप लोग वीडियो में एकदम लास्ट तक बने रहें और वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो आप लोग देख सकते हैं कितने सारे लोग आए हुए हैं सभा स्थल में सभा देखने के लिए। तो चलिए हम लोग चलते हैं और दादा को एंट्री स्टार्ट करते हैं। तो हर बार की भांति इस बार भी मैं अपने दोस्तों के साथ निकल चुका हूं और हम लोग जा रहे हैं जयराम दा को लाने के लिए। तो हम लोग पाँच से छः किलोमीटर तक जाते हैं दादा को रिसीव करने के लिए। जैसे ज़्यादा जंगल एरिया रहता है या फिर गांव एरिया रहता है तो सभी कोई देख सकते हैं, कोई झारखंडी गमछा लेके तो कोई तिरंगे का झंडा लेके निकल चुके हैं हम लोग। तो देख सकते हैं काफ़ी जंगल से घिरा हुआ ये रास्ता है और यहाँ पे बहुत बड़े बड़े पहाड़ है, बहुत बड़े बड़े पेड़ हैं, चारों तरफ झूड़ जंगल ही जंगल है। इसीलिए हम लोग दादा को थोड़ा दूर से रिसीव करेंगे। तो यानी कि अभी हम लोग चलने वाले हैं पाँच छः किलोमीटर दूर और दादा को जैसे भी आगमन होता है हम उनको रिसीव करेंगे, फिर उनके आगे आगे हमारी टोली चलेगी। तो चलिए आप लोग वीडियो में एकदम लास्ट तक बने रहिए। कहा कि आज का वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला, क्योंकि इससे पहले आप लोग इस टाइप का दादा का एंट्री नहीं देखे होंगे। तो ये रहा भैया हमारे टाइगर भैया का गाड़ी और टाइगर भैया के गाड़ी के पीछे में अभी हम लोग हैं फिलहाल। अभी आप लोग देख सकते हैं आगे बहुत लंबा एकदम दूर तक लोग हैं और बाइक का जो जनसंख्या है बहुत ही ज़्यादा है और जो फोर व्हीलर की संख्या वो आप देख सकते हैं तीन चार पाँच और हमारे पीछे भी कुछ कुछ हैं, हम लोग बीच में हैं और हम लोग वीडियो को यहाँ से शूट करते हुए जा रहे हैं। और देख सकते हैं रोड काफ़ी गड्ढा है, ऊंचा है कहीं पे और slow up down up down होने के कारण थोड़ा कैमरा ऊपर नीचे भी हमारा हो रहा है। तो यहाँ पे देख सकते हैं दादा का गाड़ी बीच में है, एक फोर व्हीलर आगे है और पीछे में और एक फोर व्हीलर है। और यहाँ पे देख सकते हैं चारों तरफ कितने ज़्यादा पेड़ है, यानी कि काफ़ी जंगल एरिया है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं काफ़ी डरावना एरिया है। यहाँ पे यदि अकेले में कोई पार भी होगा तो उसको काफ़ी ज़्यादा डर लगेगा, लेकिन हमारा टाइगर है उसको कहीं डर नहीं लगता, वो तो रात हो या दिन हो कोई मतलब नहीं होता, वो कहीं भी क्रॉस कर जाते हैं। तो देखते हैं हम लोग दादा का गाड़ी से आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं, क्योंकि आगे बढ़ेंगे तो थोड़ा आप लोग को व्यूज दिखाएंगे आगे से, जो कि देखने में आपको काफ़ी अच्छा लगने वाला है। क्योंकि हम लोग पीछे ही चल रहे हैं, कहा कि रोड काफ़ी पतला होने के कारण हम लोग को साइड नहीं मिल पा रहा है और जब तक हमें साइड नहीं मिल पाएगा तब तक हम आगे कैसे बढ़ेंगे। तो हमारा बाइक एकदम स्लोली स्लोली जा रहा है। हम लोग तीन दोस्त बैठे हुए हैं एक बाइक में, मैं बीच में बैठा हुआ हूँ ताकि मैं कभी कभी मन करता है तो मैं खड़ा हो जाता हूँ, मन करता है तो बैठ जाता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं गाड़ी कितनी रफ्तार से चल रही है और काफ़ी दूर तक जंगल है। हम लोग तो वो बताएं आप लोग को वीडियो में, हम लोग पाँच से सात किलोमीटर दादा को रिसीव करने के लिए गए हुए हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं हम लोग अभी भी पीछे ही हैं और कुछ बाइक वाले आगे बढ़ गए हैं, कुछ पीछे हैं और कुछ कुछ लोग तो आगे वेट कर रहे हैं, तो चलिए वहाँ तक चलते हैं जहाँ पे सभा स्थल है और वहाँ पे देखते हैं किस प्रकार से तैयारियाँ की गई है jairam mahto को स्वागत को लेकर। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं अचानक से एक हमें पुल दिखाई देता है और यहाँ पे आप लोग को अभी वीडियो में सब क्लियरली दिखाई दे रहा होगा कि कितनी गाड़ियाँ हैं, क्योंकि आगे तक दिख रहा है अभी आप लोग को पूरा और पीछे भी दिख रहा है और हम लोग अभी सबसे पीछे में हैं। तो चलिए दादा का गाड़ी को ओवरटेक करने की कोशिश करते हैं। यहाँ पे थोड़ा सा वो अब जाना होगा, उसके बाद फिर हम लोग राइट लेंगे, राइट से क्रॉस करके निकलेंगे राइट से। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि अभी हम लोग कुछ देर में पहुँचने वाले हैं। तो चलिए आप गाड़ी को ओवरटेक करने की कोशिश करते हैं। यहाँ पे थोड़ा हमें रास्ता दिखाई दे रहा है, दायां या बायां कहीं से तो हमें गाड़ी निकालना होगा, तो हम लोग दाएं से गाड़ी को निकालने की कोशिश करते हैं। तो देख सकते हैं एक गाड़ी हमने क्रॉस किया, ये रहा दूसरा गाड़ी, दूसरा भी क्रॉस हो गया। अब देखते हैं और दो गाड़ी आगे हैं, उनको कैसे हम लोग पार कर पाएंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं साइड में थोड़ा-थोड़ा हमें रास्ता नज़र आ रहा है। तो हमने गाड़ियों को हॉर्न दिया कि भैया हमें साइड दीजिए, हमें आगे का व्यू रिकॉर्ड करना है। तो हमें साइड फाइनली मिल गया। देख सकते हैं हमारा गाड़ी अब सभी गाड़ियों से आगे आ गया और अब फाइनली हम लोग पुल के सामने पहुंच गए हैं। यहाँ पे सभी क्रांतिकारी भाई लोग रुके हुए हैं। थोड़ी देर रुकने के बाद हम लोग फिलहाल यहाँ से चले हैं, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा टाइम हो रहा था और दादा का आने में आज बहुत ज़्यादा विलम्ब हो गया, यानी कि पूरे के पूरे पाँच बजने को चला और इतना लेट से दादा का आज आगमन हुआ है, जिसके कारण से हम लोग इतना ज़्यादा रुक नहीं पा रहे हैं कहीं। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं बाइक की संख्या कितनी है और कितनी दूर से हम लोग आ रहे हैं दादा के आगे आगे, कभी पीछे पीछे, हमेशा आगे पीछे आगे पीछे होकर किसी तरह से वीडियोस को मैं अटेंड किया हूँ और जितना हो सके मैं आप लोग को अपने चैनल के माध्यम से दिखाते आ रहा हूँ। तो चलिए अब हम लोग पहुँचने वाले हैं सभा स्थल में और देखते हैं कि सभा स्थल में किस तरह का हलचल है, किस तरह से आदमी में उत्साहित है कि दादा आ रहे हैं, दादा आ रहे हैं। सभी लोग नारा सारा के साथ हम लोग यहाँ से जा रहे हैं। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं एक दो घर भी दिखने लगा, यानी कि हम लोग गांव के काफ़ी करीब पहुँचने वाले हैं। तो कुछ देर में हम लोग गांव भी पहुंच जाएंगे। काफ़ी ज़्यादा जंगल है यार झारखंड में। ओ देख सकते हैं हम लोग फाइनली यहाँ पहुंच गए हैं। यहाँ पे देख सकते हैं चारों तरफ लोग हैं, इस साइड भी हैं, बाएं से दाएं दोनों साइड, चारों साइड, सभी साइड लोग हैं। तो हम लोग क्या करते हैं, थोड़ा सा आगे जाके गाड़ी को स्टॉप करते हैं, फिर पीछे आते हैं, फिर यहाँ से वीडियो हम लोग स्टार्ट करेंगे। यहाँ पे देख सकते हैं ये चौक है और यहाँ पे जो हमारी छोटी-छोटी बहन लोग हैं, दादा का जो स्वागत करती हैं, माल्यार्पण करती हैं। तो देख सकते हैं सभी कोई, सभी बाइक वाले अभी धीरे-धीरे यहाँ क्रॉस होंगे और फिर दादा उतरेंगे गाड़ी से, फिर उनको तिलक पहनाया जाएगा और तिलक लगाया जाएगा, फिर उन्हें मुकुट पहनाया जाएगा, जो कि हमारे झारखंड का रीति रिवाज में है, देख सकते हैं दीदी हाय हाय कर रही है। हो, हो इनको भी वीडियो में ले लिए, कोई दिक्कत नहीं है। और ये इधर देख सकते हैं फोर व्हीलर्स को उधर साइड दिया जा रहा है ताकि दादा का गाड़ी आगे बढ़ पाएगा। कहा कि दो दो गाड़ियाँ आगे में थी, बाद बाकी पीछे में थी, तो दादा का गाड़ी इधर से कैसे जाता। तो देख सकते हैं tiger jairam mahto का गाड़ी पहुंच चुका है सभा स्थल में। तो चलिए अब देखते हैं कि इस प्रकार से स्वागत किया जाता है। हाँ, हमारी बहन लोग, छोटी बहन लोग सभी कोई थाली उली लेके पूरा एकदम तैयारी में तभी से वेट कर रहे हैं कि दादा कब पहुंचेंगे तो हम उन्हें स्वागत करेंगे, उनका पैर छुएंगे, इसीलिए सभी कोई वेट कर रहे हैं। दादा को बोला जा रहा है कि दादा आप उतर जाइए, दादा बोल रहे हैं कि इतना दूर से हमको फिर पैदल जाना होगा। तो फिर से बोला जाता है कि आप उतर जाइए, यहाँ से आपको तिलक उलक जो लगाया जाएगा उसके बाद फिर से आप गाड़ी में रिटर्न चढ़िएगा, फिर आप गाड़ी में सभा स्थल तक जाइएगा। कहा कि इनका स्वागत करने के लिए कहीं ना कहीं लोग 500 मीटर से लेके 1 किलोमीटर दूर तक आ ही जाते हैं, चलते चलते कि कब पहुंचेंगे, देखते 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 बहुत दूर तक लोग आ जाते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं बहन लोग हैं, सभी को यहाँ पहुँचे हुए हैं। तो चलिए यहाँ का थोड़ा शोर शराबा आप लोग को सुनाते हैं अपने वीडियोज़ में। तो दादा आप सब देख सकते हैं 60-40 नाय चलतो jairam mahto जिंदाबाद, हेमंत सोरेन मुर्दाबाद, तरह तरह के नारे लगाते हुए लोग आगे बढ़ते जा रहे हैं। देख सकते हैं उनका जो भी यहाँ पे था, देख सकते हैं ग्राउंड में पहुंच चुका है दादा का गाड़ी और लोग दौड़ के जा रहे हैं एकदम ऐसे लग रहा है कि कुछ अचानक से कुछ मिलने वाला है, कहीं मैं पीछे रह जाऊंगा तो मुझे ना मिल पाएगा, उस टाइप से लोग यहाँ पे जा रहे हैं। आप देख सकते हैं इधर आगे में स्टेज बना हुआ है, उधर बहुत सारे लोग पहुँचे हुए हैं। अभी देखिएगा वीडियो में आगे, अभी हम लोग घुसते हैं अंदर, पंडाल के ऊपर जाते हैं, जयराम दा का स्टेज में चढ़ने वाले हैं। तो देख सकते हैं हम लोग फाइनली स्टेज पे आ गए हैं। छोटी छोटी बच्चियाँ हैं जो कि काफ़ी अच्छा ड्रेस में एकदम साड़ी उड़ी पहन के और जयराम दा का स्वागत कर रहे थे और यहाँ पे कुछ प्रोग्राम वगैरह भी हो रहा था। तो चलिए यहाँ पे भीड़ दिखाते हैं। यहाँ आप लोग देख सकते हैं तमाम लोग पहुँचे हुए हैं, हजारों की संख्या में। प्रशासन के लोग भी पहुँचे हुए हैं क्योंकि इतने सारा भीड़ है। खैर प्रशासन वाले क्यों आते हैं जयराम दा के सभा में आप लोग को पता ही होगा, लेकिन थोड़ा आते हैं तो थोड़ा लगता है कि हाँ आए हुए हैं तो कुछ ऐसा वैसा नहीं होने वाला। खैर जो भी मकसद से आए हुए हैं, तो आप लोगों ने भीड़ देखा। और दादा आप लोग को ये वीडियो कैसा लगा? वीडियो अच्छा लगा तो ज़रूर कमेंट कीजिएगा और चैनल पे नए होंगे तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जय झारखंड, जोहार झारखंड।